Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। अगर आपने प्रीवियस चैप्टर्स की एक्सप्लेनेशन नहीं देखी है तो आप देख सकते हो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है ascension to Godhood नाम से, वो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी, तो आप डायरेक्ट वहां पे क्लिक करके देख सकते हो। तो जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर में देखा था, स्काईविंड एम्परर बोलता है यूनर, वो चला रहा होता है उसका नाम, और बोलता है तुम तो अभी सिर्फ लिम्बो रेलम में पहुंची हो, तुम क्यों असेंड कर रही हो। तो गाइस इस वीडियो का लाइक एम भी फिफ्टीन लाइक आप करते तो नहीं, पर मैं फिर भी लाइक एम दे देता हूँ। तो chapter number two hundred thirty seven की स्टार्टिंग होती है। यूनर बोल रही होती फादर मुझे भी नहीं पता क्या हो रहा है। लूजंग सोच रहा था सीरियसली वो यूनर भी असेंड कर रही है, पर ऐसे देखने से लग रहा है कुछ गलत है यहाँ पे। इसके अंदर जेन्युइन फिनिक्स ब्लड है तो वो एक्टिवेट कर रहा है और मैनिफेस्ट कर रहा है इन फ्लेम्स को जो कि इसके अराउंड में है। पर मैं भी नहीं बता सकता हूँ कि ये फ्लेम्स इसे फोर्स क्यों कर रही है असेंड करने के लिए। वो सोच रहा होता है कि वो मेरे को लगता है कि वो ह्यूमन टेरिटरी में असेंड नहीं करेगी, ऐसे वो जेन्युइन फिनिक्स की जो लेयर है वहां पे पहुंचेगी। स्काईविंड एम्परर बोलता है मेरी डॉटर मैं तुम्हें बड़ा मिस करूंगा। जीकेन रोते हुए बोल रही थी फादर मैं भी। वो सोच रही थी कि मैंने लूजेंग को प्रॉमिस किया था कि हम किस दिन मिलेंगे, मुझे लगता है कि ये फुलफिल नहीं हो पाएगा। वो बोलती कि सॉरी लियू टैंसिंग, क्या तुम मुझे सुन सकते हो? ऊपर टेन थाउजेंड वर्ल्ड्स है अपर रेलम में, मुझे नहीं पता मैं किस पे पहुंचूंगी। इसका ये मतलब है कि मैं अपने प्रॉमिस को फुलफिल नहीं कर पाऊंगी और तुमसे दोबारा नहीं मिल पाऊंगी। मैं यही होप करती हूँ कि तुम यहाँ की तरह वहां पे भी शाइन करोगे असेंडिंग के बाद भी। अगर ऐसी बात होगी तो मुझे तुम्हारे नाम का पता लग जाएगा इतने ज्यादा वास्ट वर्ल्ड्स में। मैं यही प्रे करती हूँ कि हम मिलेंगे कभी। वो फिर असेंड कर जाती है। लूजंग सुन रहा होता है ध्यान से उसे, क्योंकि वो will of the world को यूज कर रहा होता है। लूजंग बोलता है कि मैंने तुम्हें सुन ली है पर मैं रिप्लाई नहीं कर सकता हूँ। मैं मैं भी ये सोच रहा हूँ कि अपर रेलम्स में मिलना मुश्किल होगा, पर मैं तुम्हारी ब्लेसिंग्स को हमेशा याद रखूंगा। फिर हमें एक मंथ बाद का सीन दिखा देता है। लूजंग ऐसे बैठा होता है और बोलता है ग्रेट है, अब मैं फिफ्थ स्टेज लिम्बो रेलम में पहुंच गया हूँ। वो सोच रहा होता है तो बड़ा सा अजीब है, मुझे अजीब सा क्यों लग रहा है। उसका हैंड शेक हो रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि मेरी बॉडी तो ऐसा लग रहा है कि ये वर्ल्ड मुझे रिजेक्ट कर रहा है। वो सोच रहा होता है कि ऐसा तो तब भी होता है जब डिवाइन सी रेलम में पहुंचते हैं और एक वर्ल्ड फॉर्म होता है दूसरे मतलब martial artist की बॉडी के अंदर, पर मैं तो सिर्फ लिम्बो रेलम में हूँ और कोई भी वर्ल्ड मेरी बॉडी के अंदर फॉर्म हुआ ही नहीं है। लूजंग बोलता है green dragon green dragon. Azure dragon बोलता है क्या हुआ? लूजंग बोलता है मुझे बताओ कि जब Ascension टैलेंट फिक्स हो गई है तो जो कैपेबल असेंडिंग करने की उन्हें एक स्ट्रॉन्ग सेंस फील होती है कि वर्ल्ड उन्हें रिजेक्ट कर रहा है। अजूर dragon बोलता है ऐसा नहीं होता है, और ऊपर से तुम एक ऐसे पर्सन है जो वर्ल्ड ऑफ the world के साथ मर्ज हुए हो, तो ये ऐसा नहीं होगा कि तुम खुद को रिजेक्ट कर रहे हो। लूजंग बोलता है हाँ मैंने ऐसा क्यों नहीं सोचा, चलो मैं बाकियों के ऊपर चेक करता हूँ। फिर वो फिर वो सी god रेलम में देखते हैं, वहाँ पे लियू दिखाई देती है उसे। वो सोच रहा था कि लियू तो ऐसे डिवाइन सी रेलम में पहुंच गई है, पर वो हेजिटेट क्यों कर रही है असेंड करने के लिए। ऐसा देखने से तो लग रहा है कि कुछ भी उसकी लाइफ का चेंज नहीं हुआ है। फिर वो फोर god कंट्रीज की तरफ देखता है। वो सोच रहा होता है कि जो ब्लैक आयरन कंट्री का एम्परर है उसने भी डेट सेट कर दी अपनी Ascension की, पर वो अभी चीजों से डील कर रहा है अपनी कंट्री के मतलब लीव करने से पहले, तो वहां पे भी कुछ ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। लूजंग बोलता है तो कुछ भी सेंस नहीं बनाता है, मुझे क्यों वर्ल्ड सबसे पहले रिजेक्ट कर रहा है। अजूर dragon बोलता है अगर तुम मुझसे पूछो तो ये हो सकता है तुम्हारे प्रीमेडियल क्योस की वजह से। अगर जेन्युइन एनर्जी होती तो तुम तब असेंड करते जब तुम्हारी बॉडी एक ओशन को फॉर्म कर लेती, पर मुझे भी नहीं पता क्राइटेरिया क्या प्रीमेडियल क्योस का। लुजंग सोच रहा होता है तो अच्छा ये सब कुछ प्रीमेडियल क्योस की वजह से है। तभी निंग उसे आवाज लगाती है, वो बोलते है कि मैं यहाँ पे आ गया अपनी ट्रेनिंग के बाद, तुम ऐसे क्यों दिख रहे हो? लुजंग बोलता है कुछ नहीं, चलो वापस जाते हैं। वो ऐसे एक जगह पे जा रहे होते हैं, लुजंग ऐसे फ्लोट करने लग पड़ता है ऊपर की तरफ। लुजंग हैरान होता है। निंग बोलती है क्या तुम ऐसे फ्लोट क्यों कर रहे हो, क्या तुम अजीब सी ट्रिक्स को लर्न कर रहे हो? लुजंग हैरान होता सोच रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि जो रिजेक्शन फोर्स है वो और ज्यादा खतरनाक होती जा रही है। मैं ग्राउंड पे सिर्फ अपनी dragon स्किल्स की पावर को यूज करके खड़ा रह पा रहा हूँ। वो dragon स्किल्स की पावर को एक्टिवेट करता है और ग्राउंड से लग जाता है। लुजंग हंसते हुए बोलता है कि मैं ऐसे कुछ फनी सा कर रहा हूँ, ये कुछ भी नहीं है, पहले बता ही नहीं रहा है। फिर हमें तीन दिन बाद का सीन दिखा देता है। निंग को कुछ हो रहा होता है। निंग सोच रही होती है कि मुझे कुछ दिन से ऐसी अजीब सी फीलिंग आ रही है, इल जैसी, ये हो क्या रहा है? वो फिर डॉक्टर से चेक कराती है। डॉक्टर बोलते है कि कॉन्ग्रेचुलेशन, तुम प्रेग्नेंट हो। निंग बड़ा खुश होती है और बोलती है रियली ये तो बड़ा ग्रेट है, मुझे जाके उसे गुड न्यूज बतानी है लुजेंग को। वो लुजेंग के पास पहुंचती है। लुजेंग उसकी तरफ देख रहा होता है। निंग हैरान होती है। लुजेंग बोलता है कि निंग मेरे पास एक बैड न्यूज है। निंग बोलती है क्या? लुजेंग बोलता है जब मेरा ब्रेक थ्रू हुआ था तीन दिन पहले तो मुझे वर्ल्ड रिजेक्ट कर रहा था, अब ये और ज्यादा बुरा होता जा रहा है। अब मैं स्टेट पे पहुंच गई हूँ कि मैं तो खड़ा भी नहीं हो पा रहा हूँ इस ग्राउंड में अपनी पूरी स्ट्रेंथ को यूज किए बिना। एक दो दिन के बाद मुझे लगता है कि मेरे को फोर्सफुली असेंड करा देगा। निंग बड़ा ज्यादा हैरानी से बोलती है क्या? वेल ये तो गलत है। वैसे साथ में बैठे होते हैं खाना खाने के लिए। ग्रैंड मा यू बोलती है कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम्हें ऐसे फोर्स किया जाएगा असेंड करने के लिए अपर रेलम में, वो भी एक साल से कम टाइम में जब तुम्हारी शादी हुई निंग के साथ। लुजेंग बोलते मैं कुछ भी नहीं कर सकता, प्लीज निंग का ध्यान रखना ग्रैंड मा यू मेरी तरफ से, और उसे बोलना कि और ज्यादा ट्रेन करना ताकि हम अपर रेलम में साथ में रहे और मिल सके। ग्रैंड मा यू बोलती ठीक है। निंग बोलती तुम तो ऐसा बोल रहे हो पर मैं तुम्हें मिस करूंगी। लुजेंग बोलता है वेल वो तो है, पर मैं जाने से पहले तुम्हें एक चीज बताना चाहता हूँ, कुछ चीजें बताना चाहता हूँ। अगर तुम मतलब सर्च करना चाहते हो ट्रेजर को और ट्रेन करना चाहते हो तो मैं कुछ प्लेसेस को अवॉइड करना है जैसे कि क्योटिक सीज। निंग बोलती है ठीक है, मैं ऐसे भी यहाँ वहाँ नहीं घूमूंगी किसी भी प्लेस में अब। लुजेंग बोलता है क्यों हैरानी से? निंग सोच रही होती है मैं इसको बताना नहीं चाहती हूँ कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, अगर मैं ऐसा बोलूंगी तो ये ज्यादा अटैच हो जाएगा और फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। निंग बोलती है कुछ स्पेशल नहीं है, मैं मास्टर हूँ क्लाउड टेम्पल की, तो जो रिसोर्सेज है मिडिल डोमेन की वो काफी है मेरे यूज के लिए, मैं अपना बेस्ट करूंगी। लुजेंग ध्यान से उसकी तरफ देख रहा होता है। जुकिन सोच रही होती है कि मुझे बड़ा याद आएगी पर ग्रैंडमा you यहाँ पे है तो मैं लुजेंग से वैसे बात नहीं कर सकती हूँ और ज्यादा बात भी नहीं कर सकती हूँ यहाँ पे। मुझे जल्दी से पर्पल रेलम में एंटर करना पड़ेगा, जितना जल्दी हो सके उतना ज्यादा, और असेंड करना पड़ेगा अपर रेलम में निंग से पहले, तो मैं लुजेंग के साथ साथ में रह सकूं पहले। फिर ऐसे रात का टाइम होता है, लुजेंग बाहर आ जाता है। लुजेंग सोच रहा होता है कि मैं सिक्स थाउजेंड dragon स्केल्स की पावर को यूज कर रहा था ऐसे ग्राउंड में रहने के लिए ही, पर अब मैं अपने लिमिट पे हूँ, मैं रिमूव कर देता हूँ। लुजेंग जैसे रिमूव करता है तो वो हवा में उड़ने लग पड़ता है। वो पीछे की तरफ देखता है निंग और जियुकिन की तरफ और बोलता है मुझे माफ कर दो, बाय। निंग बोलती है कि डियर अपना ध्यान रखना, जब तुम अपर रेलम में पहुंचोगे मैं तुम्हें मिस करूंगी। जियुकिन बोलती है मैं भी। लुजेंग बोलता है ठीक है। वो फिर ऊपर की तरफ ही उड़ जाता है। वैसे जा रहा होता है वर्ल्ड्स को क्रॉस करते करते। वो बोल रहा था good bye Yun high city, good bye middle domain. वो सोच रहा था कि मैं थोड़ा सा सैड हूँ इस प्लेस को लीव करने के लिए। फिर वो बोलता है गुड बाय वर्ल्ड। वो सोच रहा था रुको, इसका क्या मतलब मैं फोर्स ट्रांसफर को नहीं यूज कर सकता हूँ? वो फिर ट्रांसफर बोलता है। फिर वो सोच रहा था कि ऐसा लग रहा है कि मैं अपनी एबिलिटी को लॉस कर चुका हूँ। ओ वेल, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है मार्शल आर्टिस्ट के लिए वो खुद की स्ट्रेंथ होती है वैसे भी। पर ऐसा लग रहा है कि मैं अभी भी चेक कर सकता हूँ will of the world को यूज करके कि भाई वर्ल्ड में क्या चल रहा है। ये ज्यादा अच्छा है क्योंकि अब मैं जियोकिन और निंग के ऊपर चेक कर सकता हूँ। फिर वो निंग को देख रहा होता है और सोचता है कि निंग तो ज्यादा सैड लग रही है, मेरे को बहुत ज्यादा बुरा लग रहा है इसको ऐसा देखते हुए। लुजंग हैरान होकर बोलता है क्या जियोकिन इस वर्ल्ड में नहीं है? वो सोच रहा था कि ये हो ही नहीं सकता कि वो असेंड कर गई अपर रेलम में, क्योंकि उसका cultivation लेवल बड़ा लो था, वो पर्पल रेलम में होगी और वो इस वर्ल्ड का पार्ट नहीं है तो मैं नहीं देख सकता हूँ उसे। पर वो वहां पे गई तो गई क्यों? जियोकिन स्ट्रेंज एक्ट कर रही थी जब से वो उस ओल्ड मैन से मिली थी। लुजंग बोलता है ओ वेल, ये ऐसी चीज नहीं है जिसके बारे में मेरे को चिंता करनी चाहिए ज्यादा, अगर वो दोनों सेफ रहेंगी तो ठीक है। लुजंग फिर आगे की तरफ देख रहा होता है, वो बोलता है कि ऐसा लग रहा है कि मैं ऑलमोस्ट पहुंच गया हूँ। आगे एक बॉल टाइप होती है, वेल एक ट्रांसपोर्टेशन अरे टाइप ही। लुजंग उसमें एंटर करता है। वो जैसे उसमें एंटर करता है तो उसे बड़ा ज्यादा दर्द हो रही होती है। वो चिल्ला रहा होता है ये क्या है, मेरे ईयर्स तो ऐसा लग रहे हैं कि डेफ हो जाएंगे, मैं मैं डेफ हो जाऊंगा वाइब्रेशन से। लुजंग फिर ऐसे बेहोश हो जाता है और ऐसे मूव कर रहा होता है। फिर कुछ टाइम के बाद वो अपनी आईज को ओपन करता है, वो किसी पानी टाइप में होता है तैर रहा, वो उठता है और वो सोच रहा होता है कि किस अपर रेलम में हूँ मैं। वो जैसे उठता है तो वो देख रहा होता है मार्शल आर्टिस्ट के साइड में और सोच रहा होता है कि ऐसा देखने से लग रहा है ये सभी डिवाइन सी रेलम के हैं तो वो असेंड कर सकते हैं। तो एक मार्शल आर्टिस्ट बोल रहा था क्या ये अपर रेलम में है? दूसरा बोलता है हाँ ये हो सकता है, पर ये वेल कैसा है? एक बोल रहा होता है मुझे भी नहीं पता। एक लड़की होती है वो बोलती है अगर मेरा गेस करेक्ट है तो ये जो वेल है ये Ascension का वेल है। लुजंग बोलता है वेल ऑफ Ascension. वो लड़की बोलती है कि मैंने सुना था कि कुछ होली लैंड जो अपर रेलम के वो वेल ऑफ Ascension को यूज करते हैं ताकि वो जो भी असेंडेड होते हैं पूरे कॉस्मोस में उन्हें यहाँ पे ला सकें, और मेरे को लगता है ये वही वेल है। पर वहाँ पर मुझे ये नहीं पता कि हम किस ह्यूमन टेरिटरी में है। एक मार्शल आर्टिस्ट बोल रहा था क्या तुम श्योर हो ये ह्यूमन टेरिटरी है? दूसरा बोल रहा था कि अगर क्या होगा अगर हम डीमन में मतलब डीमन टेरिटरी में लैंड करेंगे तो। वो लड़की बोलती है ऐसे इंस्टेंसेस होते हैं कि हम मतलब दूसरे अनदर रेस के वर्ल्ड में असेंड कर पाए, पर वो वैसे होता है अगर कोई ह्यूमन टेरिटरी को रिसेंटली किसी डीमंस ने टेक ओवर किया है, अगर हम उस प्लेस पे लैंड करेंगे तो हम खत्म ही हो जाएंगे। वो सब बोलते क्या? वो लड़की बोल रही थी पर ये रेयर ऐसा होता नहीं है क्योंकि स्पेशल लिंक होता है रेसेस के बीच में, मुझे नहीं लगता कि हमारा जो लक अब इतना ज्यादा खराब होगा। फिर वो लूजन की तरफ देखती है हैरानी से, सोच रही होती है क्या ये पर्सन तो सिर्फ लिम्बो रेलम में ही है, एक पर्सन तो तभी असेंड कर पाता है जब वो डिवाइन सी रेलम में पहुंचता है, यही नॉर्मल चीज है पूरे कॉस्मोस में। वो हैरानी से लूजन की तरफ देख रही होती है। लूजन और उसका आई कॉन्टेक्ट होता है। एक मार्शल आर्टिस्ट ऊपर की तरफ उठ के बोल रहा होता है कि ये ऐसे सेफ तो होगा वेल के अंदर, पर हम यहाँ पे ज्यादा टाइम के लिए नहीं रुक सकते, चलो बाहर जाते हैं। वो जैसे ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करता है वो एक बैरियर से टकराता है, इनविजिबल नीचे गिर जाता है। मार्शल आर्टिस्ट बोल रहे थे सारे क्या हुआ? वो बोलते कि ऐसा लग रहा है कोई इनविजिबल कवर है इस वेल के टॉप के ऊपर। लूजंग सोचता है कि मैं भी ट्राई करता हूँ। वो उड़ रहा होता है ऊपर की तरफ और उस इनविजिबल वॉल को टच करता है। लूजंग बोलता है हाँ यहाँ पे बैरियर है और ऐसा लग रहा है कि ये मैन मेड है। एक मार्शल आर्टिस्ट बोलता है कि क्या, रुको एक मिनट, तुम कहाँ से हो, तुम कैसे सेंड कर पाए सिर्फ लिम्बो रेलम में होके ही? बाकी बोल रहे थे हाँ। लूजंग हैरानी से मतलब कुछ नहीं बोल पा रहा होता है। वो लड़की बोलती है कि जो ओरिजिनल रूल है असेंड करने का वो उसने तोड़ दिया लिम्बो रेलम में असेंड करके, इसकी जो एबिलिटीज है मेरे को लगता है कि वो बड़े ज्यादा खतरनाक होंगी। तो एक मार्शल आर्टिस्ट ऊपर आ जाता है अपर रेलम का, वो बोलता है कि ऐसा लग रहा है कि तुम कंट्री बम्पकिन्स जो वो काफी टाइम से वेल में भीग रहे है ना। लूजेंग और वो लड़की उसकी तरफ देखते हैं। वो मार्शल आर्टिस्ट बोलता है कि मैं ये सोच रहा हूँ कि तुमने वो गंदगी अपनी लोअर एलम की साफ कर ली है क्या वेल में। तो मार्शल आर्टिस्ट बोल रहे थे क्या ये क्या बकवास कर रहा है। लूजेंग उसकी तरफ देख रहा होता। वो मार्शल आर्टिस्ट बोलता है कि मुझे पता है कि तुम्हें पसंद नहीं है ऐसी, मतलब मैं ऐसे तरीके से बात कर रहा हूँ, पर अगर तुम इस वेल में वॉश नहीं होगे तो तुम्हारी जो बॉडीज है वो नेचुरल एनर्जीज को अपर एलम की विस्टैंड नहीं कर पाएंगी और ब्लास्ट कर जाएंगी। तुम्हें क्या लगता है अपर एलम सेम है जैसे कि मतलब लोअर एलम था? एक मार्शल आर्टिस्ट बोलता है रेगिंग नेचुरल एनर्जीज तुम्हारे कहने का क्या मतलब है। वो फिर अपर एलम का मार्शल आर्टिस्ट एक चुटकी बजाता है और जो बैरियर होता है उसे हटा देता है और जो नेचुरल एनर्जीज होती है अपर एलम की वो अंदर जा रही होती है वेल की। एक मार्शल आर्टिस्ट बोल रहा होता है कि ये क्या चीज है, ये कैसी एनर्जीज है, ये मेरे एनर्जी सेंटर को कैसे मूव करा रही है। एक मार्शल आर्टिस्ट बोल रहा होता है कि ग्रेट वेव्स मेरी जेन्युइन एनर्जी सी में फॉर्म हो रही है। वो लड़की बोल रही होती है तो कुछ ज्यादा अनकंफर्टेबल है। लूजेंग ऐसे खड़ा होता है और बोल रहा होता है ये तो बड़ा ज्यादा रफ नेचुरल एनर्जीज है, वेल उसके ऊपर फर्क नहीं पड़ रहा होता। वो सोच रहा होता है कि जब से मैंने secret technique of primordial chaos को प्रैक्टिस किया है तो मेरे एनर्जी सेंटर में प्रिमिडियल क्योस, ये तो जेन्युइन एनर्जी मेरे को कुछ मतलब फर्क नहीं दिला सकती, मतलब उससे मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता। ये पीपल को ज्यादा ओवर रिएक्ट नहीं कर रहे हैं। अजूर dragon बोलता है कि इसमें कुछ भी स्ट्रेंज नहीं है, ये सेम ही है ऐसी चीज जैसे अगर कोई डीप सी फिश को तुम कम पानी वाली जगह में रख दो तो वो सर्वाइव नहीं कर पाती है। अगर तुम उन्हें डेप्थ से निकालोगे ऊपर की तरफ तो उनकी बॉडीज फट जाएंगी और वो मर जाएंगे। लूजेंग बोलता है अच्छा ये वाटर प्रेशर का डिफरेंस है ना। अजूर dragon बोलता है हाँ, जो प्रॉब्लम है वो एग्जिस्ट करती है, ये तो ऐसे डिवाइन सी रेलम के मार्शल आर्टिस्ट हैं पर इन्हें भी टाइम चाहिए मतलब ढलने के लिए इन्वायरमेंट के हिसाब से। कुछ टाइम के बाद इन्हें इतना भी ज्यादा बुरा नहीं लगेगा। So guys chapter number two hundred thirty seven इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करनी भी, फिर भी लाइक कर दो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी है, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।